Good evening student, start करेंगे आज का टॉपिक। और आज का टॉपिक भी हमारा ट्रिक से है, किसके बारे में? ABSCISIC ACID यानी एबीए के बारे में। वैसे भी आपको पता है कि ये स्ट्रेस हार्मोन है, सारे नेगेटिव रोल प्ले करता है। तो डोमेंसी कराता है, डोमेंसी में जो है डोरमेंसी कराता है, उसके अलावा अब्सेशन कराता है, यानी जितने भी inhibitor के काम है, inhibitor है, सारा हर चीज़ को रोकने का काम करता है। ये तो आपको सारे पता ही हैं। जहाँ पर भी कोई ऐसा वर्क हो जहाँ कोई रोकने वाला वर्क हो, उसके लिए ABSCISIC ACID है, नेगेटिव रोल के लिए ABSCISIC ACID है। पर एक बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल है जिसको आपको याद रखना है, ए बी ए, जैसे हम बोलते हैं ना फादर की कोई भी काम आए बाहर से लास्ट में तो दरवाज़ा बंद करके आते हैं, तो अब्बा closes door in stress, stress condition भी है तो अब्बा जो है यानी फादर जो है वो डोर जो है वो बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर अब्बा क्लोजेज स्टोमेटा इन स्ट्रेस, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है अब्बा closes stomata in stress. Stress condition में अब्बा जो है वो स्टोमेटा को बंद कर देते हैं, क्योंकि जब पानी नहीं होता है तो उस टाइम पर वाटर लॉस को रोकने के लिए ये स्टोमेटा को बंद कर देते हैं ताकि पानी लॉस ना हो। तो जितने भी स्ट्रेस वाली कंडीशन है उसमें यही वर्क करता है। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, A B A, A G A, B G, B G से आप उसको याद कर लीजिए, या तो बी जी, बी जी से आप उसको याद कर सकते हैं, जैसे हम बोलते हैं अपनी ग्रैंड मदर को बी जी, सो बी जी से भी आप उसको याद कर सकते हैं, या A B A to A ji A. B G मतलब ए बी ए जो है वो एंटागोनिस्टिक है, ए जी, ए जी ए मतलब antagonistic to ji A, A B A antagonistic, A for antagonistic to ji A, मतलब ए बी ए जो है वो एंटागोनिस्टिक है किसके, A B A antagonist to, antagonist to G A, antagonist to G A, G A मतलब जिब्रेलिक एसिड के एंटागोनिस्ट है, क्योंकि आ, ये डोरमेंसी के, के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और जो जिब्रेलिक एसिड है वो डोरमेंसी को ब्रेक करता है। तो A B A to G A, A B A का ये क्या है, एंटागोनिस्ट, यानी उसके, आ, उसमें डोरमेंसी के में ये अपोजिट रोल प्ले करता है, क्योंकि ए बी ए डोरमेंसी करता है और जी ए जो है वो डोरमेंसी को तोड़ता है। So A B A, A ji A, A ji A for antagonist और जी ए मतलब जिब्रेलिक एसिड। तो बी जी से भी आप याद कर सकते हो, और A B A to A ji A, A मतलब एंटागोनिस्ट और जी ए मतलब जिब्रेलिक एसिड। ठीक है, तो ये आपको समझ में आई होगी। So thank you, thanks for watching, please like, subscribe and share.